चतरपुर में थाने पर पत्थराव के मामले में उपद्रव्यों के खिलाफ पुलिस का अक्शन लगतार जारी है और मुख्य आरूपी हाजी शहजाद अली की 20,000 वर फीट में बनी आली शान कोठी को तोड़ दी गई है इस अक्शन के बाद मुख्य आरूपी हाजी शहजाद अली का एक बयान सामने आया क्या कह रहा है वो सबसे पहले आपको वो सुनाती है हुजूर सल्लाब सल्लम के सान में जो गिरी राज महंत हैं उन्होंने जो गुस्तादिया की थी उसके बिरोध में हमारे यहां के अंजमन सदर और अंजमन सदर कमेटी इसके अलावा उल्मा कमेटी और सारी आवाम बहाँ पर ग्यापन देने गई कि इनके खिलाब FIR की जाए जब वहाँ यह सारे लोग पहुचे तो बहाँ पर P.I. साब मौझूद नहीं थे करीब एक घंटे वो नहीं आये तो हमारे पास फोन आया और हम भी वहाँ पर पफट गए जहां पर सारे लोग खड़े ते बहाँ पर साब भी थे SDM साब भी थे डिप्टी कलेक्टर साब भी थे और वो हम लोगों से अच्छी तरह परचे थे क्योंकि हमारी जो तंजीम है वो आज करीब 14-15 साल से समा सेवा का का काम कर रही है वो हम लोग सासन पर सासन से मिलके ही काम करते हैं और हमारे जुरूस में आज तक ऐसा नहीं हुआ कि कभी किसी ने पत्रहाओ किया हो कई ग्यापन हम लोगों दे चुके जब मैं भी सदर रहा तब भी मैंने ग्यापन दिये करीब आज तक कभी वह ऐसी कोई घटना नहीं हुई इसमें तो किसी की साजसन साजस है कि जिसने इस तरीकी की घटना को हंजाम दिया क्योंकि जब टी आई साहब पुलिस फोर्स आवाम को रोक रही थी आवाम अंदर आने की कोशिस कर रही थी तो दोनों में जड़त हुई इनने लाखी चार्ज किया तो किसी आसामाजित तक तो दौरा वहां से पत्थरवाजी होने लगी तो मुझसे एडिस्नल साहब साहब ने कहा साहब मुझको हाथ पक्ला के साथ मिले के गए कि आपकी जंदा बात मानती है आप रोको मैं गया मैंने महां रोका लोगों को भगाया वीड़ को चितर विदर किया सारी एक तरफ हुई उसके बाद पत्थर मेरे उपर भी बरस रहते दो चपल मुझको भी लग अब तो यहां माहूल खराब है और यह पहली घटना यही है जो च्छतरपूर का माहूल खराब किया गया आज तक कभी भी हमारे सहर में इस तरीकी घटना कभी भी नहीं हुई लगी तो आप जो आतन्जीम चला रहे हैं तो उसमें खाली मुसलमारों के लिए काम करते हैं कि हिंदू बगर आते हैं हिंदू भी आते हैं मुसलिम भी आते हैं और हमाई एक खानका है उस खानका में बैटके हम लोग हर संड़े को जो भी समस्याइं होती हैं अपने समाज की भी और गेर समाज के लोग भी आते हैं उनकी भी समस्याओं का हम लोग हल कराते हैं और यह पह ने जब से डियाई जी साथ पहले यहां SP भी रहे तब भी उनके साथ हम लोगों ने मिलके काम किया कभी भी ऐसी घटना को कभी भी अंजाम किसी ने नहीं दिया यह कुछ आसामाजिक तत्तों द्वारा यह घटना कराए गई है जिसकी मैं चाहता हूँ परसासन से भी कि इसकी निस्पक्ष जाच करें और मुकमंत्री जी से भी मैं यह बुजारिस कर रहा हूँ कि आप इस चीज की पुना जाच करवाएं तो जो इसमें उपद्री है वो अपने आप मिल जाई है क्योंकि जो लोग गए थे वो पद्री नहीं थे तो सुना आपने हाजी अहली का यह कहन है कि किसी ने इस तरह की घटना को अंजाम दिया है जब टी आई और पुलिस लोगों को रोक रही थी तब ही इनमें जड़प हुई थी इस दोरान आसामाजिक तत्वों ने पत्थर बाजी भी की और पुलिस के कहने पर मैंने लोगों को रोका भी ऐसा शेहजाद का कहना है मुझे भी पत्थर और चपल लगी है दोनों तरह से पत्थर चले हैं और सातियों उसने कहा कि पुलिस ने भी पत्थर चलाएं हैं माहौल बिगरता देख मैं बहां से निकल गया ऐसा शेहजाद का कहना है पुलिस और प्रशासन की टीप हाला कि 45 अन्य आरोपियों के अबै देखते हुए ये इंतजाम किये गए शेहजाद अली और उसके चार अलग-अलग भाई है जिनका कारोबार एक दूसरे से जुड़ा हुआ है बड़ा भाई आजाद अली नगरपाली का का पार्शद है शेहजाद खुद जिला कॉंग्रेस का पूर्व उपाध्यक्ष रह है और बाकी दोनों भाई जमीन, रेध, पुराने टायर और ओयल का कारोबार करते हैं उनका ऐसा कबजा था कि दूसरा ब्यक्ति इस धंदे में इंट्री नहीं कर सकता था उस पर जमीन पर कबजे के भी कई बार आरोप लगे हैं मुस्लिम समदाय के लोगों की भीड महराश के नासिक में महंत रामगिरी द्वारा पैगंबर सहाब खिलाफ दिये गए एक बयान के खिलाफ एफायार दर्ज कराने के लिए कोट वाली में जमा हुई थी तब ही अचानक सिभीर ने पुलिस थाने में पत्थराव शुरू कर दिया टी आई अर्विंद सहीद दो पुलि कारवाई होकर ही रहेगी मुख्यमंत्री से मिले निर्देश के बाद आई जी प्रमोत कुमार और कमिशनर विरेंद रावत भी छतरपूर आये थे और उसके बाद ये कारवाई की गई है हलक की तस्वीरे भी सामने आये थी जब कई सारे लोग लगबक 40-45 लोग थे जब व पुलिस ने देखा कि इनके हाथ में हथियार है पत्थर है तो पुलिस ने में गेट ही बंद कर दिया थाने का जिसके बाद और भी जादा गुसा और आक्रोश इनमें देखने को मिला और इन लोगों ने तुरंट पत्थर बाजी शुरू कर दी इसमें जो सबसे मुख्य आ जिंग अभियान चला रही है और उन तमाम लोगों की list तयार कर रही है जिनके अवाइद तरीके से घर मकान बने हुए है सोचिये इतना आलिशान घर जिसकी कीमत करोडों में थी अब उसको ने इस तरह बूत कर दिया गया है क्योंकि अबाइद तरीके से इसको बनाए गई थी कई गारिया यहाँ पर महंगी महंगी गारिया यहाँ पर खड़ी थी तीन-तिन फॉर्चुनर्स खड़े थे इनको भी ध्वस्त कर दिया गया है इनको भी पुलिस की तरफ से जो है आक्शन इन पर भी लिया गया है हाला कि अभी देखना होगा कि और भी कितने आरोपी है और कहा कहा आक्शन लिया जाएगा आप छदरबूर मामले पर क्या राय रखते हैं जरूर हमें कॉमेंट कर बताएं और और भी ऐसे कई वीडियो के लिए आप हमें सब्सक्राइब करना ना भूले हमाई एक खानका है उस खानका में बैटके हम लोग हर संड़े को जो भी समस्याइं होती है अपने समाज की भी और जो गेर समाज के लोग भी आते हैं उनकी भी समस्याओं का हम लोग हल कराते हैं और ये पहली ऐसी घटना है तो हम अपने मुकमंत्री जी से ये गुजारिस करेंगे कि आपके पास सच्चाई नहीं पहुची और जो हमाई पुलिस पर सासा ने इसको भी गुमरा कर दिया गया मेरे बारे में उनके सामने जब से डियाई जी साथ पहले यहाँ एस पी भी रहे तब भी उनके साथ हम लोगों ने मिलके काम किया कभी भी ऐसी घटना को कभी भी अंजाम किसी ने नहीं दिया ये कुछ आसा माज़े तत्तों द्वारा ये घटना कराए गई है जिसकी मैं चायता हूँ परसासन से भी कि इसकी निस्पच जाच करें और मुकमंत्री जी से भी मैं ये बुजारिस कर रहा हूँ कि आप इस चीज की पुना जाच करवाएं तो जो इसमें उपद्री है वो अपने आप मिल जाई है क्योंकि जो लोग गए थे वो उपद्री नहीं थे